न चाशनी न घंटो लगाना सूजी के हलवे का ऐसा नया तरीका कि जिसके सामने मूंग दाल का हलवा भी लगेगा फीका और इस शुब अफसर पर आप करेंगे सभी का मूं इसी से मीठा हलो फ्रेंड्स मैं हूँ पारूल कुगवित पारूल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है शिरी रामचंद्र जी के शुब आगमन पर आप सभी लोगों को हार्दिक शुब कामना है आज मैं लेकर आएएँ आप सभी के लिए सूजी के हलवे की एकदम नई रेसिपी आप बल्सके खा रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं एक डम यूनिक ओंस्पर टेस्टी सूजी का हलवा यनि मखनडी हल्वा बनाने के लिए हम लेंगे एक कटोरी सूजी यहां पर यह मैंने बारीक वाली सूजी लिया है, हलवा बारीक सूजी से ज्यादा बढ़िया बनता है, वैसे आप इस हलवे के लिए कोई भी सूजी ले सकते हैं मेजरमेंट के लिए घर की कोई भी कटोरी या कप वो सेट कर ले और पूरा माप अप हलवे का इसी प्रकार ले आपको बिलकुल जरुद नहीं है, ग्राम में नापने भर की भी तो यह जो नॉर्मल मीडियम साइस की कटोरी होती है, यह मैंने यह ले लिए, तो पूरी रेसिपी का माप हम इसी प्रकार करेंगे तो यह एक कटोरी सूजी को सब से पहले हम डालेंगे एक मिक्सिंग बोल में और अब मैं या ले रही हो, दो कटोरी दूद उसी कटोरी से यहाँ पर देखे, मैंने दो कटोरी दूद लिया है, सिम्पिल पहले से उबलावा रूम टेंपरिचर का दूद है, ना जाधा थंडा ना जाधा गरम बिल्कुल ऐसा ही आपको रूम टेंपरिचर वाला यह थंडा दूद आपको इस रशिपन के लिए लेना है, तो जिस कटोरी से आप ने सूजी ली, उसी कटोरी से आपको 2 कटोरी दूद लेना है इसका टेस्ट टू इन वन वाला आता है सूजी के हलवे का टेस्ट तो आए गई साथ की साथ आपको इसमें बिलकुल मुंग डाल हलवे का टेस्ट आएगा मतलब वो लगेगा जैसे शादियो वाला मुंग डाल का हलवा बनाए और वो भी बिना जन्जट बिना मेलद घर के बहुत ही सिटबल सामान से लेजे दूद को अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देंगे अब हमें यहां सूजी को लगबब दूद में आदे घंटे के लिए भीगने के लिए रखना होगा जिसे सूजी का दाना एकदम नरम हो जाए फूल जाए अगर आपके पास समय हो तो आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं यह तीन-चार घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं तो बस इसको आदे घंटे के लिए डखकर रख देंगे देखते हैं नेक्स्ट स्टेप चलिए अब फटा-फट चड़ाते हैं गैस पर एक कड़ाई या पैन और कड़ाई में हम डालेंगे एक बड़ा चमच देसी घी अब घी के लिए भी रेशो आपको याद रखना है कि पूरे एक कड़ाई घी ना लगे लेकिन जो रेशो होता है ट्रडिशनल मखंडी हलवा जो बनाया जाता है उसमें रेशो इसे पकार रहता है एक कड़ाई सूची, दो कड़ाई दूद और एक कड़ाई घी और घी के करम होते ही, यहाँ पर हम हलका सा रोस्ट करेंगे ड्राई फ्रूट्स को तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर लिया है थोड़े से बारिक कटे बादा, थोड़े से पिस्ता, थोड़े से काजू और साथ में थोड़े सा सूखा वाला नारियल ड्राइफूट्स आप अपने मन के कोई भी ले सकते हैं हलवे में बहुत ही बढ़िया लगते हैं इस तरह से फ्राइ किये हुए ड्राइफूट्स आप चाहें तो उपर से भी डाल सकते हैं और बिना ड्राइफूट्स के भी हलवे को तैयार कर सकते हैं मैं आपको सजेस्स करूँगी जैसे मैं बना रही हूं वैसे ही बनाईएगा और अभी तो आने वाले शुबपसर पर या तोहारों पर आप इसे जरूर बनाईएगा बेहत पसंद आएगा सब आपकी तारीफ करेंगे तो बस यहां ड्राइफ फूट्स को एक जिर मिनट ही लो मीडियूम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें फ्राइ कर लेना है कि कच्चा पर निकल जाए बढ़िया सी रोस्टेट खुश्बू आ जाए लीजे हमारे ड्राइफ फूट्स भी हो गए हैं बढ़िया से फ्राइ तो इनको हम निकाल लेंगे जनरली इस रेसिपी को बनाने में हमें जो भी दिक्कते आती हैं आज के इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी प्राब्लम नहीं आएगी पहली बार में आपकी जो रेसिपी है 100% परफेक्ट बनेगी अब जो यह घी बचा हुआ है तो इसी कड़ाई में हम अपना हलवात आयार करेंगे तो जो अभी हमने एक कटोरी घी लिया उसी में से थोड़ा सा घी अभी इसमें और डाल देंगे लगबग चार बड़े चमच के करीब फिर जितनी जरुवत हों कि उस अनुसार इसी में से हम घी लेते जाएंगे घी को कर लेंगे बड़िया से गरम फ्लेम को कर देंगे बिलकुल लो अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रहे हैं हो एक कटोरी चीनी उसी कटोरी से जिससे सूजी ली उसी से एक कटोरी चीनी लेंगे अब एक कटोरी चीनी को हमें डालना होगा इस गरम घी में आप सुच रहे होंगे पारूल क्या कर रही है अभी तो आप देखेगा क्या जबरदस्त कलर का और स्वात का हलवा बनेगा मतलब टेस्ट, टेक्शर, फ्लेवर, सब कुछ ऐसे कि सब खाते रह जाएं. चीनी को यहीं घी में डाल देंगे और लगातार चलाते वे बिलकुल लो फ्लेम पर चीनी को पकाएंगे. मतलब हमें चीनी को मेल्ट करना है, साथ की साथ इसको इतना पकाना है कि इसमें बढ़िया गोर्डन ब्राउन कलर आ जाए. तो यह मैं अभी आपको दिखाऊंगी, चलाते जरूर रहें परना चीनी जल सकती है और फ्लेम को बिलकुल लो रखें. धीरे धीरे आप देखेंगे चीनी पिघलने लगेगी और इसका कलर चेंज होने लगेगा. चीनी को यहां में केरमल कलर आने तक पकाना है जैसे केरमल बनाते है ना पानी में इसको हम घी में कर रहे हैं तो घी क्या होता है अलगी रहता है और चीनी का रंग डार कोने लगता है यह इसकी खास बात है और यही सबसे जरूरी स्टेप है इस मखंडी हलवे का यह देखिए आप देख सकते हैं कि चीनी बिल्कुल बढ़िया से मेल्ट होगी है और धिरी धिरे ये डाक कलर में होती जा रही है बहुत ही प्यारा एकदम चीनी में कैरमल कलर आ गया है जैसे की आप देख सकते हैं डाग कलर आ गया है बस इतना भर तक इसको आप पका ना ओर जादा इसको नहीं पकाएंगे लगब चैणी का बहुत ही प्यारा कलर आ जाता है तो अब इस स्टेश पर गैस को कर दीजे कुछ अब आपको लग रहा होगा कि जो चीनी थी वो हाड़ सी लग रही है लेकिन कोई टेंशन की बात नहीं जैसे जैसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे पकाते जाएंगे चीनी बिलकुल बापिस बढ़िया से मैल्ट हो जाएगी क्योंकि सूजी और दूद का मिक्स ठंडा था और जाएंगे तो जब इसमें हमने डाला तो यह हलकी सी सकत हो जाती है पर बापिस से फिर जब गैस अन करते है और मिलाते है तो यह बापिस मेल्ट हो जाती है और लो फ्लेम पर बढ़िया से हलवे को पकाईगे जब तक कि जो दूद है वो पूरी तरह से सूखना जाए और य यह जो माखंडी हलवा है यह स्पैशली काफी अच्छे घी की मात्रा में इसे बनाया जाता है तो इसका टेस्ट जैसे मैंने बताया है मुंग दल हलवे और मिलक एक जगा कुछ वैसा आता है और वो स्वाद मिलता है घी से आप इसे बनस्पती घी में भी बना सकते है तेल म यह बढ़िया नहीं लगेगा लगब 10 मिनट लगेंगे पूरी तरह से पकाने में अब यहीं परवेस में फ्लेवर के ले डाल रहे हो एक चूटी चमच एलाइची पाउडर अच्छे से कर देंगे मिक्स और आप देख सकते क्या कलर आ रहा है मजा आ जाएका खाकर और यह जब आप इसे कर्ची से ऐसे उठा रहे है तो देखिए फिसल रहा है इसका मतलब हलवा बिलकुल रेडी हो चुका है वाव भैतरी ही न आप देख सकते क्या मस्त कलर आया है हमारे सूजी के हलवे यानि मखेंडी हलवे में बहुत ही प्यारा देखिए टेक्शर देखिए इ तो बवार ये देखिए बाकी सारे हलवे भूल जाएंगे आप इस मखंडी हलवे को अगर आप एक बार ट्राइ कर लेगे और देखा बनाना कितना सिंपिल है स्रिफ सूजी के हलवे से जो स्टैप से वह बिलकुल अलग है जो इसको बना देते हैं एकदमी अलग और बैतरी ये देखिए इसका कलर, टेक्स्टर, कंसिस्टेंसी से वह आप देख सकते हैं क्या मस्ता ही है चलिए फटा-फट से करते हैं गर्मा-गर्म अपने मखंडी हलवे को सर्व तो ये लीजिये बिलकुल तयार है, बहुत ही लाजवाब और शांदार सूजी का मखंडी हलवा जिसे बनाना बिलकुल बनता है क्योंकि अपने टेस्ट में ये इतना लाजवाब है कि जो भी एक बाइट खाएगा वह उस खाता ही रह जाएगा और लगातार खाता जाएग और जब आप इसको इस तरह से दौने में सर्फ करेंगे तो मतलब मजाई आजाएगा एक दम आपको वो हलवाई वाली जो शादियों में हलवे खाते है बिलकुल वही वाली फीलिंग आएगी तो आने वाले किसी भी शुव अपसर पर त्योहारों पर आप इसे जरूर कि आप इसकी कंजिस्टेंसी देखके लग रहा है कि बस मुह में जाते ही घुल जाए ऐसा वाला यह हलवा तयार हुआ है और जो भी खाएगा पहली बार में पहचान नहीं पाएगा कि आपने सूजी से तयार किया है तो जरूर से ट्राय करें मुझे जरूर बताएं आपने झाल झाल